ये आज हम ज़मीन मापी के प्रैक्टिकल रूप से ज़मीन मापी करते समय जाते हैं हम लोग और प्रैक्टिकल में जो जो समस्या आती है, उन समस्याओं को ध्यान में रख करके ये वीडियो बना रहे हैं। हमें पूर्ण विश्वास है कि आप लोग को ज़रूर पसंद आएगा और ज़मीन मापी के समय ज़रूर आप लोगों को लाभ मिलेगा इस वीडियो से। तो पहले हम ये बता दें बेसिक चीज़ कि ज़मीन मापी में क्या कौन कौन शब्द हमें मिल सकता है। एक शब्द मिलेगा हमेशा देहात साइड में कट्ठा, दूसरा मिलेगा धूर, तीसरा मिलेगा धुरकी, चौथा मिलेगा वर्गकंडी, पांचवा मिलेगा वर्ग फीट और छठवां मिलेगा डिसमिल। डिसमिल। मान लीजिए मेरे पास एक प्लॉट है। जिसका लंबाई पाँच सौ कड़ी है, पाँच सौ कड़ी है। और चौड़ाई तीन सौ कड़ी है। फ़र्स्ट बात तो ये है कि जब हम लोग ज़मीन मापी के लिए किसी खेसरा को मापी करने के लिए हम जाते हैं नक्शा जब हमारे सामने आता है तो हमें ये जानकारी होनी चाहिए कि नक्शे में जिधर से लिखा गया है, जिधर से लिखना शुरू किया गया है, उधर उत्तर होता है, नॉर्थ होता है, और उसके ठीक अपोजिट साइड में साउथ होता है, दक्षिण होता है। तथा उसके सामने नक्शा अपने सामने रखे हैं तो जिधर से लिखा गया है उधर उत्तर हो गया, नीचे उसके विपरीत में दक्षिण हो गया, और हमारे बाएं हाथ के तरफ पश्चिम होता है और दाहिने हाथ के तरफ पूरब दिशा होता है। नक्शा जब हमारे सामने आता है तो हमें नक्शे पे उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम में ही बहुत ज़्यादा मिस्टेक हो जाता है। अधिकतर मिस्टेक यही होता है, पश्चिम को पूरब समझ जाते हैं, पूरब को पश्चिम समझ जाते हैं। नहीं, जब मेरे सामने नक्शा है, नक्शा सीधा रखे हुए हैं, तो जिधर से नक्शा में लिखा गया है वह साइड होगा, उत्तर साइड होगा, और जिधर से जिधर लास्ट हो रहा है वह नक्शे में दक्षिण साइड होगा। और अपने सामने यदि हम नक्शा रखे हैं तो हमारे बाएं हाथ के तरफ पश्चिम साइड होगा, पश्चिम दिशा होगा, और दाहिने हाथ के तरफ पूरब दिशा होगा। तो इधर से मान लीजिए इधर से लिखा गया है तो इधर उत्तर हो गया, और इसी तरफ इधर हम अपना मुंह करके बैठे हैं, ठीक मेरे सामने नक्शा है। तो ये हम हमारा बायां हाथ हुआ, बाएं साइड में पश्चिम दिशा होगा, और नीचे तरफ जो हमारे तरफ लास्ट हो रहा है दक्षिण दिशा होगा, और दाहिने हाथ के तरफ पूरब दिशा होगा, और सामने उत्तर होगा। ये रही दिशा का ज्ञान। अब हम प्लॉट पे आ, आते हैं। यहाँ मान लीजिए खेसरा नंबर छप्पन का मापी करने हमें जाना है। गए स्थल पे, नक्शा मेरे सामने आया।
नंबर सीधा ऐसे दिखा गया है, इसका मतलब इधरे से नक्शा लिखा गया, इसका मतलब उत्तर इधर हुआ, दाहिने साइड में पूरब हुआ, पश्चिम साइड में। ये जो खेसरा नंबर डाला गया है प्लॉट के अंदर, ये भी बताता है कि कौन उत्तर किधर है और पूरब किधर है। सभी दिशा को यही बताएगा यदि इससे पूछा जाए तो। मान लीजिए यहाँ सत्तर लिखा गया है, अभी आपसे पूछा जाए कि इसका सामने सीधा कौन है, आगे कौन है, इधर तो सीधा नहीं कहेंगे, सीधा इसका उत्तर आगे ही हुआ, यही सीधा हुआ क्योंकि सात और जीरो, सत्तर में सात और जीरो की ज़रूरत होती है, सात का मुंह किधर है तो ऊपर तरफ है, तो यही सीधा हुआ। तो जिधर सीधा हुआ वही उत्तर हुआ, इसके दाहिने साइड में पूरब हुआ, बाएं साइड में पश्चिम हुआ, और उल्टा जो है सत्तर का उल्टा जो है ये दक्षिण हुआ। अब हम क्या किए कि मेरे सामने नक्शा आया, नक्शा मिला, नक्शा पे गोनिया लगाए, इधर पूरब है, इधर पश्चिम है। तो खेसरा नंबर छप्पन का उत्तरी सीमा, उत्तरी मेड़ की लंबाई 500 कंडी है, दक्षिणी मेड़ की लंबाई 500 कंडी है, पूर्वी मेड़ की लंबाई 300 कंडी है और पश्चिमी मेड़ की लंबाई 300 कंडी है। ठीक है। शुरू शुरू में क्या होता है कि यदि अमीन से कह दिया जाए, मान लीजिए हम नया अमीन हैं और हमसे कह दिया जाए कि खेसरा नंबर छप्पन का उत्तर कितना फीट लंबाई है, तो हमें यही नहीं समझ में आता है कि उत्तर का मतलब क्या हुआ, उत्तरे दक्षिण मापना है कि पूर्वे पश्चिम मापना है। यहाँ सीधा उल्टा होता है। यदि उत्तर मापने के लिए बोला जाए तो इसका मतलब समझिए, उत्तर मापने के लिए बोला जाए तो समझना है कि पूर्वे पश्चिम, पूर्वे पश्चिम लंबाई मापना है। दक्षिण मापने के लिए बोला जाए तो भी पूर्वे पश्चिम समझ लेना है कि पूर्वे पश्चिम उक्त खेसरा उक्त खेसरा की लंबाई मापनी है, लंबाई मापना है। यदि पूरब मापने को कहा जाए तो ये समझ लेना है कि उत्तरे दक्षिण लंबाई मापना है, उत्तरे दक्षिण लंबाई मापना है। यदि पश्चिम बोला जाए तो भी यही समझना है कि उत्तरे दक्षिण दक्षिण लंबाई मापना है। अब हम लोग नक्शा में गुनिया के द्वारा खेसरा छप्पन के सभी मेड़ को माप करके नोट कर लिया। अब इसका रकबा निकालना है। कैसे निकालेंगे कि आमने सामने की भुजा को प्लस किया जाता है। उत्तर, उत्तरी मेड़ की लंबाई क्या है? 500 कंडी। दक्षिणी मेड़ की लंबाई क्या है? 500 कंडी। इसको प्लस कर देंगे तो एक हज़ार होगा। और इसमें जो एक हज़ार आया इसमें दो से भाग दे देंगे, ये पाँच सौ हुआ। इसी प्रकार पूरब वाला मेड़ और पूरब वाले मेड़ के सामने पश्चिम वाला मेड़ ही होगा। पूरब वाला मेड़ और पश्चिम वाला मेड़ दोनों मेड़ की लंबाई को प्लस कर देंगे। पूरब तीन सौ कंडी है, पश्चिम भी तीन सौ कंडी है, दोनों को जोड़ देंगे छः सौ होगा। अभी जोड़ने के बाद जो आया उसमें दो से भाग दे देंगे, तीन सौ होगा।
खेसरा नंबर खेसरा नंबर छप्पन का रकबा होगा हमारा, जो उत्तर और दक्षिण की लंबाई को जोड़ करके दो से भाग दिए, जो भी आया उसमें पूरब और पश्चिम के दोनों मेड़ को जोड़ करके दो से भाग दिया, जो आया उससे गुणा करेंगे। तीन सौ से गुणा किए, क्या हुआ? पाँच में तीन से, यहाँ भी देख रहे हैं कि दो गो जीरो है, यहाँ भी दो जीरो है, दोनों में पाँच पर भी दो गो जीरो है और तीन पर भी दो गो जीरो है। जीरो को नहीं ध्यान देना है, पाँच और तीन में गुणा करेंगे, पाँच में तीन में करेंगे तो हमारा हो जाएगा पंद्रह। दो जीरो इसमें भी है, दो जीरो इसमें भी है, दो और दो चार जीरो, इस पर चार जीरो रख देंगे। इतना क्या हुआ, ये भी कंडी है, के है, ये भी के है। जैसे हम अंक से अंक में गुणा किए उसी प्रकार के से के में भी गुणा करेंगे तो के का पावर कुछ नहीं है तो एक है, यहाँ भी के का पावर कुछ नहीं है तो एक है। के से के में गुणा करेंगे तो क्या होता है कि जब दो अक्षर एक ही हो और उसमें गुणा करना हो तो एक अक्षर को लिख दिया जाता है और इनका पावर जो होता है जोड़ दिया जाता है। के स्क्वायर, ये क्या है? के है, इसको वर्ग के कहेंगे। लेकिन के किसका शॉर्ट लिखे हैं? कंडी का, कड़ी। तो जब ये वर्ग के हुआ तो इसको हम, इसे हम वर्ग कड़ी भी कह सकते हैं, वर्ग कड़ी, क्योंकि ये वर्ग के है और के हम वर्ग के हम कड़ी को ही शॉर्ट में के लिखे हैं, तो के का वर्ग हो गया, इसका मतलब वर्ग कड़ी, पंद्रह हजार वर्ग कड़ी हुआ। अब हमसे पूछा जाए कि के डिसमिल हुआ, कैसे जानेंगे? एक चीज़ हम जान लें, यदि माप हमारा कड़ी में हो, माप कड़ी में हो तो जितना हजार, जितना हजार वर्ग कड़ी होगा उतना डिसमिल होगा। जैसे कितना हजार वर्ग कड़ी है, पंद्रह हजार वर्ग कड़ी है, तो ये कितना डिसमिल होगा? पंद्रह डिसमिल होगा।
अब यहीं आपसे पूछ दिया जाए एक डिसमिल में कितना वर्ग कणी होगा, तो ये हम जानते हैं कि, कि जितना हजार वर्ग कणी उतना डिसमिल। इसका मतलब कि जितना डिसमिल उतना हजार वर्ग कणी, पंद्रह हजार वर्ग कणी। तो जितना डिसमिल उतना हजार वर्ग कणी, एक डिसमिल तो एक हजार वर्ग कणी, एक हजार वर्ग कणी। अब आपसे पूछ दिया जाए कि आधा डिसमिल, आधा डिसमिल को वन बाई टू लिखा जाता है। आधा डिसमिल में कितना वर्ग कणी, तो एक डिसमिल में एक हज़ार वर्ग कणी, तो आधा डिसमिल में यहाँ एक में दो से भाग दे दिया गया तो यहाँ भी दो से भाग दे देंगे, एक हज़ार भागा दो यानी पाँच सौ वर्ग कणी। ठीक है, हो गया, समझ गए वर्ग कणी के बारे में। अब हमें कट्ठा के बारे में समझना है। कट्ठा किसे कहेंगे? यदि हमारे पास इतना वर्ग कणी है, इसको कोई पूछ दे कि ठीक है हम तो खेसरा माप करके वर्ग कणी निकाल लिए, इसको डिसमिल बता सकते हैं कि पंद्रह डिसमिल हुआ, लेकिन वहीं यदि कोई पूछ दे कि इसका कितना कट्ठा हुआ, कट्ठा बराबर होता है, कट्ठा का मान कैसे निकलता है कि वर्ग कणी, वर्ग कणी में भाग देंगे तीन हजार एक सौ पच्चीस से। तीन हजार एक सौ पच्चीस क्या है? एक कट्ठा बराबर तीन हजार एक सौ पच्चीस वर्ग कणी होता है। ये चीज़ जो भी मापी करना शुरू करते हैं, जो भी अमीन, सबको पता होता है कि तीन हज़ार एक सौ पच्चीस वर्ग कणी बराबर एक कट्ठा होगा। लेकिन वही जब वर्ग कणी केवल दे दिया जाए और पूछा जाए कितना कट्ठा है तो फंस।
कट्ठा निकालने के लिए, कट्ठा जानने के लिए क्या है कि वर्ग कड़ी में तीन हज़ार एक सौ पच्चीस से भागा देंगे। तीन हज़ार एक सौ पच्चीस क्या है कि तीन हज़ार एक सौ पच्चीस वर्ग कंडी बराबर एक कट्ठा होता है। तो यहाँ हमें पंद्रह हज़ार वर्ग कंडी है, इसका कट्ठा निकालना है। पंद्रह हज़ार वर्ग कंडी को कट्ठा में बदलना है, का कट्ठा निकालना है। कट्ठा बराबर क्या हो जाएगा कि पंद्रह हज़ार बटे में तीन हज़ार एक सौ पच्चीस। यहाँ हम देखते हैं कि इस संख्या के अंत में पाँच है और इसके अंत में जीरो है, तो ये भी पाँच से कटेगा और ये भी पाँच से कटेगा। तीन से भी कटने की संभावना है। देख लेते हैं, तीन का तीन, तीन से तीन एक बार में कटेगा, जीरो तीन चौके बारह नहीं कटेगा, पाँच से कटेगा, पाँच से पंद्रह तीन बार में कटेगा और पाँच से ये पाँच से छः बार में इकतीस हुआ, पाँच छक्का तीस, बचा एक, दो के पास आ गया बारह हो गया, पाँच दूना दस, ये है बारह तो दो चले आएगा पाँच के पास, ये हो जाएगा पच्चीस, पचाह पच्चीस कट गया तो हमारा बचा ये हो गया तीन हज़ार बट्टे छः सौ पच्चीस। फिर पाँच से कटेगा, अंत में जीरो है तो पाँच से कटेगा ही, इसके अंत में भी जीरो है, ये भी पाँच से कटेगा। पाँच का पाँच से एक बार में छः कटा, पाँच का पाँच बचा एक, क्योंकि छः है, एक चला आएगा दो के पास तो बारह हो जाएगा, पाँच दूना दस, यह है बारह तो दो इसमें से बचा तो पाँच के पास चला आएगा तो ये पच्चीस हो जाएगा, पाँच पाँचे पच्चीस, और ये पाँच से छः बार में कटेगा, पाँच छः का तीस, बचा क्या? छः पर दो गो जीरो ऊपर बचा, नीचे यहाँ पाँच नहीं रहेगा, पाँच से एक बार में कटा एक सौ पच्चीस। फिर पाँच है, पाँच से एक बार में छः कटेगा, एक बार में कटेगा, बचा एक, ये जीरो है, पाँच दूना दस, एक जीरो।
ये पाँच से पाँच दूना दस, दो बचा पच्चीस, यहाँ बारह, ये ये भी कट गया है, एक जीरो बचा है, नीचे बचा पच्चीस। फिर पाँच से कटेगा, पाँच दूना दस, बचा दो, जीरो के पास आएगा दो, बीस हो जाएगा, पाँच चौका बीस, ये पाँच से पच्चीस। कटाए तो हमारा आया कट्ठा बराबर चार पॉइंट आठ कट्ठा। ये तो कहना सहज है कि पंद्रह डिसमिल में चार पॉइंट आठ कट्ठा हुआ, लेकिन चार पॉइंट आठ कट्ठा का मतलब क्या होता है? यदि ये पूछ दिया जाए कि चार पॉइंट आठ कट्ठा का मतलब क्या होता है, जैसे चार पॉइंट पाँच कट्ठा रहे तो इसे हम कह सकते हैं कि चार सही वन बाई टू कट्ठा है, साढ़े चार कट्ठा है। लेकिन यही यदि चार पॉइंट आठ कट्ठा आ गया तो ये कितना हुआ, इसके लिए हम लोग जाने कि चार पॉइंट आठ है, ये तो क्लियर है, पॉइंट से पहले वाला क्लियर है कितना कट्ठा है। कट्ठा के बाद हमेशा ध्यान रहे कि यदि वर्ग कट्ठा है, कट्ठा हम बना रहे हैं किसी से डिवाइड करके, जैसे यहाँ हम डिवाइड किए हैं पंद्रह हज़ार वर्ग कणी को इकतीस पच्चीस से, तो हमारे चार पॉइंट आठ कट्ठा आया। तो पॉइंट से पहले वाला तो कंफर्म कट्ठा है, लेकिन पॉइंट के बाद वाला धूर कहलाता है। ये क्या है? धूर, धूर। लेकिन जो दिख रहा है इतना धूर नहीं है, कितना धूर है कि जितना दिख रहा है, आठ दिख रहा है, इसमें दो से गुणा करेंगे, जितना आएगा उतना धूर, सोलह धूर। इसका मतलब क्या हुआ कि पंद्रह हजार, पंद्रह हजार वर्ग कणी बराबर चार कट्ठा सोलह धूर जमीन हुआ। यानी खेसरा नंबर छप्पन का रकबा कितना आया? चार कट्ठा सोलह धूर।
एक तरीका ये हुआ। दूसरा तरीका है कि चार पॉइंट आठ आया है, चार पॉइंट आठ कट्ठा आया है। जैसे यहाँ चार पॉइंट पाँच कट्ठा आया है, पाँच का मतलब पचास होता है, तभी ना साढ़े चार बोल रहे हैं जी। तो दशमलव के बाद यदि एक अंक हो तो ये समझिए कि यहाँ एक दूसरा अंक अपने आप जीरो है। इधर कट्ठा तो है ही है, चार कट्ठा है, ये कितना है ये जानना है। तो जितना है दशमलव के बाद यदि एक अंक है तो ये समझिए कि इसके आगे एक जीरो है, तो क्या है अस्सी। अब इसमें हम भाग दे देंगे पाँच से। दस कट्ठा के बाद जो दशमलव में आता है ये क्लियर है कि धूर है, लेकिन जितना दिख रहा है उतना धूर नहीं है। कितना धूर है जो दिख रहा है उसमें पाँच से भागा देंगे, पाँच से आठ कटेगा एक बार में, आठ में से पाँच गया तीन, ऊपर से उतरा जीरो, पाँच से छः बार में कटेगा, पाँच छः का तीस, यानी चार कट्ठा। इसका भी मान इस तरीके से भी आ गया सोलह धूर। यहाँ हम लोग को समझने के लिए आ गया क्या, यहाँ से समझे कि चार कट्ठा इसके बाद में ये जितना है इसका दुगुना कर देंगे उतना धूर हो जाएगा। दस यदि पॉइंट से पहले कट्ठा हमारा आया है तो पॉइंट के बाद धूर आएगा, और जो दिख रहा है उसका डबल कर देंगे उतना ही धूर होगा। एक तरीका हुआ। दूसरा तरीका हमारा है, ये तो कट्ठा है ही, पॉइंट के बाद धूर आएगा, एक ही अंक दिख रहा था आठ, तो ये हम लोग को हमेशा समझ लेना है कि दशमलव के बाद यदि एक अंक दिख रहा है तो इसके आगे एक अंक जीरो छिपा हुआ है, उसको हम लोग रख लेंगे और इसमें पाँच से भागा देंगे, जितना भागफल हमारा आएगा ये धूर होगा। इसका मतलब पंद्रह हजार वर्ग कंडी में चार कट्ठा सोलह धूर होता है, जो कि हम लोग खेसरा नंबर छप्पन का रकबा, इसका नक्शा मापे थे, उसका रकबा चार कट्ठा सोलह धूर हुआ। धूर के बारे में भी हम लोग समझ लिए। एक और चीज़ होता है, बेसिक चीज़, एक कट्ठा में एक कट्ठा में बीस धूर होता है, बीस धूर। अब यही पूछ दिया जाए कि एक धूर में कितना होता है तो बीस धुरकी होता है, बीस धुरकी। यदि एक धुरकी में पूछ दिया जाए तो बीस फुरकी होता है। एक फुरकी में कितना होता है तो बीस चुरकी होता है। आज के इस वीडियो में इतना ही, आगे इसके अगले वीडियो में जानेंगे।